नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर वर्मा और आप सभी लोग का हमारे आयुष होम्योपैथिक क्लिनिक गोंडा के इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं मुख के छाले के लिए दोस्तों जिनके मुंह में बहुत ज़्यादा छाले पड़ जाते हैं उसके लिए एक ऐसी होम्योपैथिक दवा के बारे में बताने जा रहा हूं दोस्तों, जो कि दोस्तों अगर आपके मुंह में बहुत ज़्यादा छाले पड़ गए हैं, चाहे आप पान गुटखा मसाला खाते हैं उसके कारण भी अगर आपको छाले बहुत ज़्यादा पड़ गए हैं मुँह में, तो ऐसे कंडीशन को दोस्तों ये होम्योपैथिक दवा बहुत जल्द सही कर देता है। चाहे जो छोटे बच्चे होते हैं जो दूध नहीं पी पाते हैं उनको भी अगर मुंह में छाले पड़ गए हैं, लार मुंह से टपकता रहता है, तो ऐसे कंडीशन को दोस्तों ये दवा बहुत जल्द सही कर देता है। तो आइए दोस्तों बनी रहेगा वीडियो पे, वीडियो को पूरा देखिएगा, दो तीन मिनट का वीडियो है दोस्तों, आराम से देख लीजिएगा ताकि सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाएँ। ठीक है, चलिए दोस्तों मैं मुख के छाले के लिए दोस्तों एक दवा के बारे में पूरी चीज़ डिटेल में बता देता हूं। दोस्तों ये एक होम्योपैथिक दवा है जिसका नाम है दोस्तों borax 200 पावर की इस दवा का आपको प्रयोग करना है। ठीक है, आइए हम सबसे पहले लक्षण के बारे में देख लेते हैं, उसके बाद में हम प्रयोग कैसे करना है दवा का इसके बारे में बताएंगे। दोस्तों सफ़ेद छाले जो मुंह में पड़ जाते हैं देखने में बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है, तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों सफ़ेद छाले अगर आपके मुंह में पड़ गए हैं वहाँ पे दवा दोस्तों बहुत तेज़ काम करता है। मुख से बदबू बहुत ज़्यादा आती है, ठीक है, ऐसे कंडीशन में भी दवा दोस्तों बहुत अच्छे से काम करता है। गले के अंदर दोस्तों फफोले पड़ जाते हैं, तो ऐसे कंडीशन में और वो एकदम से घाव बना लेता है, ठीक है, तो ऐसे कंडीशन को भी दोस्तों ये दवा बहुत अच्छे से सही करता है। मतलब ये कि अगर आपके मुंह में बहुत ज़्यादा छाले हैं, घाव पड़ गए हैं, बहुत ज़्यादा कट फट गया है, दाने पड़ गए हैं, तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों हमारा ये बोरेक्स मेडिसिन जो है बहुत तेज़ काम करता है। चलिए दोस्तों इस दवा का प्रयोग कैसे करना है इसके बारे में बता देते हैं और लास्ट में दोस्तों आप लोगों को हम बताएंगे कि किस कंपनी का दवा आपको यूज़ करना है। ठीक है, 5 बूंद इस दवा को आधे कप गर्म पानी में डाल लेना है दोस्तों। अगर हल्का गुनगुना पानी हो तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो आधे कप गुनगुने पानी में 5 बूंद मेडिसिन को डाल लेना होता है दोस्तों। सुबह और दोपहर और शाम 3 टाइम इस दवा को पीना होता है दोस्तों। बहुत तेज़ आपका मुश्किल से 2 दिन या 3 दिन दवा का सेवन आप करेंगे और आपके मुंह के छाले की समस्या लगभग सही हो जाती है। ठीक है, फिर आप कुछ दिन तक दवा को रेगुलर यूज़ करें ताकि आप परमानेंट से सही हो जाए। ठीक है, सुबह दोपहर शाम 3 टाइम आधे कप पानी में डाल के दवा का सेवन कीजिए, बहुत जल्द आप सही हो जाते हैं। अब आइए दोस्तों हम बता देते हैं किस कंपनी का दवा यूज़ करना है। दोस्तों डॉक्टर रेकवेग की दवा मिल जाए बहुत अच्छी बात है। डब्ल्यू एस आई या एस बी एल कंपनी की पैक्स एसी लीजिएगा। पैक्स एसी आपको किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे आराम से मिल जाती है। अगर आपके आसपास में कोई होम्योपैथिक क्लिनिक है तो वहाँ भी दवा मिल सकती है। बगल में मैंने पिक्चर दवा का लगा दिया है, आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा और यहाँ से दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि दवा आपको ढूंढने में प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों एक बात मैं आप लोगों से और कहना चाहूँगा कि अगर हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो इधर रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया दोस्तों। ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नॉलेजेबल वीडियो लाते रहते हैं, ऐसे ही मेडिसिन से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहते हैं, अपलोड करते रहते हैं दोस्तों। उसका नॉलेज आप तक पहुँचता रहे उसके लिए बेल आइकॉन को भी प्रेस करना बहुत ज़्यादा जरूरी। और दोस्तों अगर आप किसी प्रकार की होम्योपैथिक मेडिसिन खाते हैं, किसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहते हैं, नीचे दोस्तों कमेंट बॉक्स दिया गया, कमेंट बॉक्स में जा करके कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिएगा। किसी भी मेडिसिन का अगर आप हमसे वीडियो अपलोड करवाना चाहते हैं, किसी डिजीज़ का आप वीडियो अपलोड करवाना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जा करके कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जब आप कमेंट्स कर देते हैं उसका वीडियो जो मैं अगले दिन अपलोड कर देता हूँ। आज के लिए इतना है दोस्तों, मिलेगा अगले वीडियो में अगले मेडिसिन के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद।